हेलो गाइस, आज मैं लेकर आई हूँ आप सबके लिए urad ki dhuli हुई दाल। ये आम दालों से अलग होती है, इसका बनाने का तरीका अलग होता है, इसका फ्लेवर भी बिल्कुल अलग होता है।
जो कि हमारे वहाँ यूपी में ख़ास मौक़ों पे या फिर त्यौहार पे बनाई जाती है। तो चलिए फटाफट से देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं।
तो यहाँ पे ले लिया आधा कप urad ki dal बिना छिलकों वाली। अगर आप छिलके वाली दाल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो दो से तीन घंटे के लिए आप उसे भिगा दीजिए और मसल के उसके सारे छिलके उतार दीजिए। या फिर मार्केट में बहुत ही ईजी बिना छिलकों वाली दाल ये मिल जाती है, इस तरह से बहुत ईजी हो जाता है। तो ये रहे कुछ साबुत मसाले जो हम इस दाल में ऐड करेंगे। दो छोटी इलायची, चार लौंग और आठ से दस काली मिर्च है, एक बड़ी इलायची और एक चौथाई चम्मच से भी कम है स्याह ज़ीरा। अगर नहीं है तो आप स्किप कर दें। दो पेटल्स हैं star anise के और, और आधा फूल ले लिया जायत्री का। और हमें लेना है जायफल, बहुत थोड़ा सा हम इसे बस क्रश कर लेंगे हल्का सा, क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। तो अब ऐड करेंगे दालचीनी की लकड़ी और दो तेज पत्ते। एक मीडियम साइज़ की प्याज ले लिया था, इस तरह से मैंने फाइन चॉप कर लिया। छः से आठ लहसुन की कलियाँ और आधा इंच अदरक का टुकड़ा। लहसुन और अदरक को हम क्रश कर लेंगे या फिर इसे हम बिल्कुल पतले वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे इस तरह से। देखिए मैं बहुत ज़रा से इसमें जायफल को क्रश कर रही हूँ और यहाँ पे लहसुन और अदरक को इस तरह से हम ग्रेट करके इसमें डालेंगे। आप चाहें तो इसे कूट कर भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ें ऐड कर दी इसमें। अब ऐड करेंगे पानी। तो इतना पानी हमें इसमें ऐड करना है ताकि अच्छे से गल जाए। बहुत जल्दी गल जाती है, बस चार से पाँच सीटी में ही अच्छे से गल जाती है। तो ये देखिए एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया और इसमें ऐड कर दिया नमक और सीटी लगा देंगे। तो चार से पाँच सीटी में ये अच्छे से गल जाती है। तो ये देखिए इस तरह से अच्छे से दाल गल चुकी है। थोड़ी सूखी है, इसमें पानी उबाल के और इसमें ऐड कर देंगे। तो ये देखिए पानी मैंने उबलने के लिए रख दिया था और दाल में शामिल कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से पतली हो जाएगी दाल। अब इसके ऊपर से हम लास्ट में ऐड करेंगे लाल मिर्च और ज़ीरे का पाउडर। इस तरह से हम इसे भून लेंगे, अच्छी तरीके से हम भून लेंगे बिल्कुल सौंधा होने तक। तो ये देखिए इस तरह से हमें मिर्ची और ज़ीरे को इस तरह से हमें भून लेना है। इतनी अच्छे से इसमें खुशबू आने लगे और इसका फाइन सा पाउडर हम तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो और भी ज़्यादा इसमें मिर्च ऐड कर सकते हैं। आप हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं जब आप सारे मसाले ऐड कर रहे हो। जब आप प्रेशर कुकर में डालते हैं दाल को तो उसके साथ ही आप हरी मिर्च को भी ऐड कर दीजिए। तो ये देखिए ज़ीरा और मिर्च अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसके ऊपर तड़का लगाएंगे। तो तड़के के लिए ले लिया मैंने desi ghee। Desi ghee सबसे ज़रूरी है, तेल से आप इसे फ्राई नहीं करेंगे क्योंकि ये आम दाल नहीं है, बहुत ही ख़ास दाल, nawabi dal है, तो इसलिए इसमें सिर्फ desi ghee का तड़का लगता है। और एक प्याज ले ली थी मैंने फाइन चॉप करके, इसे भी ऐड कर दिया। Desi ghee जब अच्छे से गर्म हो गई, इसे हमें गोल्डन ब्राउन करना है, जिस तरह से नॉर्मली हम दालों में तड़का लगाते हैं उस तरह से। तो ये देखिए तड़का हमारा रेडी हो चुका है।
तो ये डाल दिया दाल में और हमारी nawabi dal बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अलग इसका टेस्ट आता है, बहुत ही अलग फ्लेवर होता है, आम दाल से बिल्कुल ही अलग होती है। जब हमारे घर में मेहमान आते हैं या फिर पार्टी त्यौहार कुछ भी ख़ास ओकेजन पे ये हमारे वहाँ बनाई जाती है, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से, बहुत ही फ्लेवरफुल और बहुत ही अलग सा इसमें एक टेस्ट आता है urad ki dhuli nawabi dal।
ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही फ्लेवर।